नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. अभी की latest update के बारे में बात करेंगे। हर एक जानकारी सबसे पहले मैं आप तक पहुंचाने का प्रयास करता हूं, वही जानकारी देता हूं जो पूर्ण सत्य होता है। कई महत्वपूर्ण खबरें हैं जिसके संबंध में आपको जानकारी होना आवश्यक है, इसलिए वीडियो को पूरा वॉच करिएगा, बातों को ध्यान से सुनिएगा। पहली खबर जेईई मेन को लेकर है। राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी ने जेईई मेन 2023 सत्र 2 के पेपर 1 का परिणाम शनिवार को जारी कर दिया है। वेबसाइट पर आप परिणाम को देख पाएंगे। इस बार देश भर से 43 विद्यार्थियों ने 100 परसेंटाइल हासिल किए हैं। 30 अप्रैल से जेईई एडवांस के लिए पंजीकरण शुरू हो जाएगा, जो 7 मई तक चलेगा। पंजीकरण रविवार सुबह 10 बजे से शुरू हो जाएंगे। जेईई एडवांस की परीक्षा 4 जून को आयोजित की जाएगी। अगली खबर पेट्रोल और डीजल के दाम को लेकर है। पेट्रोल डीजल का मूल्य घटाने पर मंथन, कर्नाटक चुनाव से पहले खुदरा मूल्यों में कटौती कर सकती है तेल की कंपनियां। तो मैं आपको बताना चाहता हूं, कर्नाटक विधानसभा चुनाव के मद्देनजर पेट्रोल और डीजल के दाम घटने वाले हैं। फिलहाल बहुत ज़्यादा नहीं घटेंगे, 1 से लेकर 3 रुपये तक कटौती की जा सकती है। अगली अपडेट है पीसीएसजे की मुख्य परीक्षा को लेकर। पीसीएसजे की मुख्य परीक्षा में 2 दर्जन अभ्यर्थियों का अभ्यर्थन निरस्त हो गया है। विज्ञापन की शर्तें पूरी न किए जाने पर कार्रवाई, 6 मई तक अपील का मौका दिया गया है। अगली अपडेट है देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के स्टेटमेंट को लेकर। देखिए, देश के प्रधानमंत्री जी ऐसी ऐसी बातें ध्यान रखते हैं जो एक देश के प्रधानमंत्री को शोभा नहीं देता है। लेकिन क्या आपको ऐसा लगता है जो उनके द्वारा कहा जा रहा है वह सही है? केवल व्यक्ति अपना विचार व्यक्त कर रहा है, इसके अलावा कुछ भी नहीं कर रहा है। मैं अपना विचार रख रहा हूं, आप भी कमेंट बॉक्स में अपना विचार रखिएगा। देश के प्रधानमंत्री जी कहते हैं, खड़गे की अपमानजनक टिप्पणी पर प्रधानमंत्री मोदी ने पलटवार किया और कहा, कांग्रेस 91 बार मुझे दे चुकी है गाली। यानी कि इनको याद है कि 91 बार देश के प्रधानमंत्री को गाली दी गई है। बताइए, इतना अच्छा काउंट कैसे कोई कर लेता है? अब यही सोचने वाला विषय, इस पर आप सोचिएगा। अगली अपडेट है, 7 महिला पहलवानों को मिली सुरक्षा। आपको मालूम होगा बृजभूषण के मैटर के बारे में। बृजभूषण जो है आपके अयोध्या क्षेत्र के रहने वाले हैं और आपको यह भी मालूम होगा कुश्ती संघ के अध्यक्ष हैं। इस्तीफा का मांग चल रहा है, लेकिन बृजभूषण इस्तीफा देने को तैयार नहीं हैं। वर्तमान के सांसद हैं। आखिरकार भारतीय कुश्ती महासंघ से इस्तीफा देने से इनकार क्यों कर रहे हैं बृजभूषण शरण सिंह? बृजभूषण शरण सिंह का कहना है सुप्रीम कोर्ट पर उन्हें विश्वास है और जो भी फैसला आएगा सही आएगा। फिलहाल देखना होगा क्या होता है। वैसे यौन शोषण का मामला है और यौन शोषण का मामला छोटा नहीं होता है। छेड़खानी की विभिन्न धाराओं के तहत दर्ज की गई है एफआईआर। अभी जल्द में एफआईआर दर्ज हुई है। इन धाराओं के तहत अधिकतम सात साल की सज़ा का प्रावधान है। तो क्या बृजभूषण शरण सिंह जेल में जा सकते हैं? आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगली अपडेट है, अगले सप्ताह जारी हो सकता है सीबीएसई का दसवीं और बारहवीं का परिणाम। मैं आपको बताना चाहता हूँ परिणाम किस तारीख से किस तारीख के बीच में आएगा। तो परिणाम के संबंध में जो मुझे जानकारी प्राप्त हुई है मैं आपको बताना चाहता हूँ, परिणाम जो है जो जारी करने की प्लानिंग चल रही है तीन तारीख से लेकर नौ तारीख के बीच में, तीन तारीख से लेकर नौ तारीख के बीच में तो सीबीएसई का परिणाम जारी हो जाएगा। परेशान मत होइए, बहुत जल्द जारी करने की तैयारी चल रही है। सब कुछ ठीक रहा तो इसके बीच में आ जाएगा, अगर कुछ भी कमी रहा तो समाचार पत्र के माध्यम से आपको जानकारी मिलेगी क्यों देरी हो रहा है और देरी होने का कारण बताया जाएगा और इस चैनल के माध्यम से बताया जाएगा। वैसे परिणाम तीन से नौ तक जारी करने की तैयारी चल रही है। अगली अपडेट है, उच्च शिक्षा के नहीं ऊंचे कद के मिलेंगे अतिरिक्त अंक। तो देखिए, हरियाणा में पुलिस भर्ती होने जा रही है। छः हज़ार सिपाहियों की भर्ती में बड़ा परिवर्तन किया गया है, नियम बदले गए हैं। आपको बताना चाहता हूँ नियम क्या है। आपको बता सिपाही बनने के लिए बारहवीं कक्षा पास योग्यता है। पहले बीए पास को चार और एमए पास को तीन अतिरिक्त अंक मिलते थे। नई भर्ती में इन अंकों को नहीं दिया जाएगा, बल्कि इनके स्थान पर तय समय से पहले दौड़ पूरी करने पर दो और निर्धारित लंबाई से अधिक छः फुट तक के जवानों को तीन अंक दिए जाएंगे। इसके पीछे तर्क दिया जा रहा है कि सिपाही का अधिकतर काम फील्ड में होता है और उनका मजबूत होना ज़रूरी है, जिसके कारण इस भर्ती परीक्षा भर्ती नियम में बदलाव किया गया है। दोस्तों, तो अब तक की सबसे बड़ी खबर बता रहा हूँ, हरियाणा की है। उत्तर प्रदेश में इस तरह के बदलाव होने चाहिए। अगली अपडेट है पीसीएस परीक्षा के उत्तर कुंजी को लेकर। मैं आपको बता दूं, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से पीसीएस परीक्षा 2022 की अंतिम उत्तर कुंजी 15 दिनों के भीतर जारी किए जाने की तैयारी की जा रही है। सब कुछ सही रहा तो उत्तर कुंजी बहुत जल्द आपको देखने को मिल जाएगा। अगली अपडेट है नई शिक्षा सेवा आयोग के गठन को लेकर। नई शिक्षा सेवा आयोग के गठन में देरी हो रही है और देरी होना लाजमी है। इस चैनल के माध्यम से बताया गया था कि नई शिक्षा सेवा आयोग का गठन अभी नहीं हो पाएगा। मैं आपको बताना चाहता हूँ, पुरानी भर्ती संस्था में शिक्षकों की चयन प्रक्रिया के लिए ज़रूरी कोरम पूरा न होने तथा नए राज्य शिक्षा सेवा आयोग की गठन प्रक्रिया के नाम पर शिक्षक भर्तियां ठप पड़ी हैं। संयुक्त युवा मोर्चा ने नए चयन आयोग का गठन होने तक पुरानी चयन संस्थाओं से ही लंबित व प्रस्तावित भर्तियों की चयन प्रक्रिया जारी रखने की मांग मुख्यमंत्री को मुख्यमंत्री से की है। मैं आपको बताना चाहता हूं, यह बहुत अच्छी मांग है। यही मांग मैं बहुत पहले कह रहा था कि इसी मांग पर आपको वर्क करना चाहिए, लेकिन आप देर हो गया दोस्तों, आप बहुत देर से कर रहे हैं हर वक्त। इसीलिए कोई भी काम करना हो समय अनुसार कीजिए, जिससे आपका काम लंबित ना रहे। पुरानी भर्तियां पुराने आयोग और बोर्ड के माध्यम से हो जाएं तो समय से कंप्लीट हो जाएंगी। नए आयोग के फेर में फंसेगा तो चुनाव के बाद ही कंप्लीट होगा, जहां तक मेरी जानकारी है। अगली अपडेट है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की। देखिए, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से अभी तक आधिकारिक तौर पर वीडियो री एग्जाम के संबंध में कोई भी नोटिस जारी नहीं किया गया है। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब मेरे द्वारा कहा गया कि नोटिस अभी नहीं आने वाली है, आएगी, बहुत जल्द आएगी, इसमें दो राय नहीं, बहुत जल्द आएगी। लेकिन जिस दिन की चर्चा थी उस दिन मेरे द्वारा बताया गया कि मैं तो कुछ बताऊंगा नहीं, कई चैनलों के माध्यम से बताया गया कि नोटिस आने वाला है। तो कुछ लोगों ने कहा कि इन सर ने बताया तो आएगा, कंफर्म डंके की चोट पर आएगा, इन सर ने बताया तो आना निश्चित है, इन सर ने बताया तो आना निश्चित है। हमने कहा भैया शाम को डाउनलोड कर लेना। वास्तविक मैं बता दूं, पता नहीं कहां से अफवाह उड़ जाती है। जो 18 तारीख बताई जा रही है वह केवल सेंटर खाली होने के कारण बताई जा रही है। सेंटर खाली है, उस तारीख को परीक्षा हो सकती है, इसकी चर्चा है, लेकिन नोटिस आ जाए तुरंत, इस बात की कोई चर्चा नहीं थी, केवल अफवाह उड़ाया गया। दोस्तों मैं वही खबर आपको देता हूं जो पूर्ण सत्य है। तो जून जुलाई मानकर तैयारी करिए। वैसे जून के थर्ड वीक में सेंटर खाली, इसलिए जो रविवार है उस रविवार को मानकर जो है परीक्षा की तैयारी करने के लिए बोला गया है। बाकी कोई अपडेट मिलेगा तो इस चैनल के माध्यम से दिया जाएगा। 18 तारीख जो बताया जा रहा है वह संडे की वजह से बताया जा रहा है। अब हम बात करेंगे CTET परीक्षा को लेकर। दोस्तों CTET परीक्षा 2023 के लिए जमकर आवेदन हो रहे हैं, CTET की तैयारी जमकर चल रही है। और मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर CTET परीक्षा को क्वालिफाई करना है तो बेहतरीन ढंग से आपको तैयारी करनी पड़ेगी। मतलब जब से CTET के लिए आवेदन शुरू हुआ है अब तक डेढ़ लाख से ज़्यादा आवेदन हो चुका है। इतना आवेदन होने का कारण मैं आपको बता दूं, इतना आवेदन होने का कारण है पहले आओ और पहलो, पहले पाओ वाली कहानी। मतलब जितना जल्द आप आवेदन कर देंगे सेंटर आपको उतना नज़दीक मिलेगा, यानी कि पहले आओ पहले पाओ। तो फिलहाल अगर आप CTET परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो तैयारी करते रहिए, बेहतर तैयारी करिए। डेढ़ लाख के करीब आवेदन हो चुके हैं और संख्या बहुत आगे तक जाने की उम्मीद है। कोई अपडेट मिलेगा तो इस चैनल के माध्यम से दिया जाएगा। सेंटर पर काम कब शुरू होगा, क्या हो रहा है, इस पर भी बात करूंगा जल्द ही अगले वीडियो में।